कांग्रेस के लीडर ऑफ ऑपोजिशन चरणदास महंत के डेरोगेटरी स्टेटमेंट की लट दिखाने वाला लीडर चाहिए कांग्रेस में, वो भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। अगर वो बात किसी में है तो वो भूपेश बघेल में है। इस स्टेटमेंट से कांग्रेस इस स्टेटमेंट की नेगेटिविटी से गुजर ही रहा था, वैसे ही कवासी लखमा ने भी अब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। और इस बार कैंपेन करते हुए कवासी लखमा ने कहा कि कवासी लखमा जीतेगा और मोदी मरेगा। हारने के बजाय वो कह दिए मोदी मरेगा। ये जो स्टेटमेंट है ये कैंपेन के दौरान कही गई स्टेटमेंट है और इनफैक्ट ये जो कैंपेन था ये बस्तर में ही हो रहा था। जो बस्तर के लोकसभा कैंडिडेट है कांग्रेस की तरफ से कवासी लखमा, उनके तरफ से बोला गया और ये गोंडी भाषा में बोला गया है। गोंडी भाषा बस्तर की डायलेक्ट है और उस डायलेक्ट में कवासी लखमा को निपुण माना जाता है और वो जब जब भी गांव वालों की तरफ जाते हैं वो अपने गोंडी भाषा में, जिसमें वो सबसे ज्यादा कंफर्टेबल है, उसी भाषा में वो नोक झोंक और हंसी मजाक करते हुए नजर आते हैं। और उसी अंदाज में ये स्टेटमेंट भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके मुंह से निकल गया। अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि कांग्रेस ने जब जब ऐसे statements, negative statements prime minister Narendra Modi या किसी भी प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट कहे हैं, कांग्रेस के अगेंस्ट ही काम किया। इनफैक्ट हर इलेक्शन में और इलेक्शन से पहले ये पैटर्न देखा गया है कि कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स अपने कॉमन विवेक का इस्तेमाल न करते हुए ऐसे स्टेटमेंट्स बनाते हैं और फिर उसका भुगतान उनको इलेक्शंस में काफी वोट्स कट कर, काफी वोट्स के नुकसान से उन्हें देखने को मिलता है, उठाने को मिलता है। और इस बार भी ऐसा देखा जा सकता है क्योंकि लगातार किसी और को टारगेट नहीं किया जा रहा है बल्कि प्राइम मिनिस्टर मोदी को ही टारगेट किया जा रहा है। समझना ये जरूरी होगा कि नरेंद्र मोदी भले ही एक व्यक्तित्व हो, लेकिन वो जिस पोजीशन पर है, जिस कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर है, वो बहुत ज्यादा मायने रखता है। अगर आपके कांग्रेस के लीडर ही, आईएनसी सबसे बड़ी पार्टी है और उसके इतने रिस्पॉन्सिबल लीडर ही प्राइम मिनिस्टर को अगर बार बार ऐसे अपशब्द कहते हुए नजर आएंगे तो कहीं ना कहीं जो उनके फॉलोअर्स हैं और जो उनके फॉलोअर्स नहीं भी हैं वो भी कहीं ना कहीं नाराज होंगे और ये पूरा कांग्रेस को भुगतान इसका उठाना पड़ सकता है। कवासी लखमा पॉलिसीज पर बात नहीं करते, महंगाई, अनएम्प्लॉयमेंट पर बात नहीं करते, लेकिन वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और ऐसे ही लोगों को टारगेट करके अपशब्द भाषा से अपना कैंपेन करते हुए नजर आ रहे हैं और ये बिल्कुल कहीं ना कहीं दूसरे लीडर्स में भी ये देखने को मिल रहा है। तो कांग्रेस को इन सारी चीजों से बचना जरूर चाहिए। पहले तो आप ये देखिए कि एग्जैक्टली गोंडी भाषा में क्या बोला गया है, क्योंकि ये गोंडी भाषा में तो शायद समझने में आपको मुश्किल हो, लेकिन हम आपको इसका ट्रांसलेशन अभी से करके बता देते हैं। इसका ट्रांसलेशन यही है कि मोदी लखमा जीतेगा और मोदी मरेगा। आइए देखते हैं।
कवासी लखमा तिरतो मोदी टोतो केर कथा राम राम।
अब जाहिर सी बात है, इतना बड़ा स्टेटमेंट आया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए, जब चरणदास महंत ने ऐसा कोई स्टेटमेंट दे दिया था कि लट दिखाने वाला चाहिए और लट से सर फोड़ो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का, तो पूरी बीजेपी के ब्रिगेड सामने आ गई थी और सबके ट्विटर हैंडल पे टाइटल्स बदल गए थे। और टाइटल बदलने के बाद था कि मैं भी मोदी का परिवार, यानी कि लट पड़ेगी तो मेरे सर पर आके पड़े। और इस पर विष्णुदेव साय ने और सारे बड़े बड़े लीडर्स ने अपने स्टेटमेंट दिए थे और कहे थे कि मोदी का सर नहीं आएगा, अगर लट पड़ेगी तो हमारा सर आएगा। तो इस बार भी कोई बीजेपी के लीडर्स पीछे कैसे हटे? आप देखिए किस तरह से यहाँ के कैबिनेट मंत्री और ट्राइबल लीडर केदार कश्यप ने हमला किया है कवासी लखमा पर।
इनकी मानसिकता समझ में आ गई है। ये शेर के सामने में सियारों के चिल्लाने से शेर नहीं भागता, शेर के दहाड़ने से सियारों को भागना पड़ता है। और आप 4 जून के परिणाम देख लीजिए, 4 जून को जब परिणाम आएंगे ये सियार सबके सब कहते हैं नेस्तनाबूद हो चुके होंगे।
अब कवासी लखमा को ये रियलाइज जरूर हो गया कि उन्होंने जो कहा था वो कहीं ना कहीं गूफ अप है और गलती है, तो उन्होंने अपने स्टेटमेंट से बैक ट्रैक करने की कोशिश की। उन्होंने ये कह दिया कि मैंने ऐसा नहीं कहा, मैंने ये कहा है कि कवासी जीतेगा और मोदी हारेगा, इसमें कुछ भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है और कोई भी अपशब्द नहीं है। तो वो कहीं ना कहीं अपने पूरे स्टेटमेंट से बैक ट्रैक कर गए, लेकिन कांग्रेस ने इस पर कोई भी रिएक्शन नहीं दिया है। कहीं ना कहीं कांग्रेस ने अपने आप को इस पूरे स्टेटमेंट से दूर रखा है। कांग्रेस को ये बात समझनी बहुत जरूरी है कि पॉलिसी मेकिंग पर सवाल करें, इंडिविजुअल पर सवाल करने से कांग्रेस का कोई फायदा नहीं होगा। आज के राउंड अप में बस इतना ही। मैं सुमी केवल पटेल विदा लेती हूं अपने वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र पांडे के साथ। कल एक नए एपिसोड के साथ मैं फिर हाजिर होंगी एक नए एनालिसिस के साथ। तब तक नमस्कार, जय जोहार।